नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि गलिपिजाइड टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, ग्लिपिजाइड टेबलेट को कैसे लेना चाहिए और ग्लिपिजाइड टेबलेट की वज़से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि ग्लिपिजाइड टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में ग्लिपिजाइड टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। ग्लिपिजाइड टैबलेट का उपयोग टाइट टू डाइबिटीज में बलड शुगर लेवल को नियंतरण में करने के लिए किया जाता है। ग्लिपिजाइड टेबलेट शरीर के पेंक्रियाज में इंसुलिन के उत्पादन को बढ़ावा देती है और ज्यादा ब्लड शुगर लेवल को कम करती है। शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है। क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेवल ज्यादा रहने की वज़़ से किड्नी डैमेज हो सकती है, आखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है। इसलिए शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है। ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए regular exercise और life style वकान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति का blood sugar level 200 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को diabetes की समस्या है। Glipigide tablet 2.5 mg, 5 mg व 10 mg की strength में available है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम discuss करेंगे कि Glipigide tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Glipigide tablet की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में Glipigide tablet की वज़े से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं। जैसे सीने में जलन होना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्ध होना, दस्त, चक्कर आना और ब्लड शुगर लेवल ज्यादा कम हो सकता है. ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने पर जी मिचलाना, दिल की धड़कन का तेज होना, आखों से धुन्दला दिखाई देना, पसीना आना, सिर चक्राना, शरीर में कमपन, कनफ्यूजन होना और भूक का ज्यादा लगना आदी लक्षन शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम होने की वज़र से हो सकते हैं, अगर किसी व्यक्ती का ब्लड शुगर लेवल सतर मिलिग्राम पर देसिलीटर से कम है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती का ब्लड शुगर लेवल कम है, ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम होने पर शुगर लेवल को ठीक करने के लिए शहद, चीनी, ग्लुकोस टैबलेट या फलो के जूस आधी में से आप किसी एक का सेवन कर सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि ग्लिपिजाइड टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में ग्लिपिजाइड टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको ग्लिपिजाइड टैबलेट के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। चिंता वतनाव से बचना चाहिए। परियाप मात्रा में नीन लेनी चाहिए और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए। ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको ग्लिपिजाइड टैबलेट को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए। और आपको ग्लिपिजाइड टैबलेट को लेने के बाद आपको अपने रेगुलर शेडूल पर खाने का सेवन करना चाहिए। अगर आपको ग्लिपिजाइड टैबलेट का सेवन करते समय भी बार-बार पेशाब आना, ज्यादा प्यास लगना, शरीर में ठकान रहना, कन्फ्यूजन होना, नीन अधिक आना और सांसों से बद्बू आना आधी लक्षन होते हैं, अगर आपको इन में से कोई भी लक्षन होता है, तो आपको तुरंत ही डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि ऐसी स्थिती में आपका डॉक्टर दवा की डोस को बढ़ा सकता है, या दवा को बदल भी सकता है, लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर और टाइप वन डाइबिटीज होने पर ग्लिपिजाइड टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्टर की सला के बिना ग्लिपिजाइड टैबलेट को नहीं लेना चाहिए, अब हम डिसकस करेंगे की ग्लिपिजाइड टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, ग्लिपिजाइड टैबलेट को खाना खाने के साथ या खाना खाने के तुरंत बाद लेना रेक्मेंडेड होता है, ग्लिपिजाइड टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और शरीर में शुगर लेवल के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है, रही महिलाएं ग्लिपिजाइड टैबलेट को ले सकती है या नहीं प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए ग्लिपिजाइड टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर ग्लिपिजाइड टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका गलिपिजाइड टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके कुछ सकते हैं